नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज इस वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। मेरे पास बहुत ज़्यादा क्वेरीज आई है इस सवाल को लेके, तो इसीलिए मैंने कल बहुत ज़्यादा मेहनत करके आज सोचा कि इस वीडियो, इस टॉपिक पे एक वीडियो बना ही दिया जाए। और हाँ जी दोस्तों, ये टॉपिक जो है ये है रेल और फ्लाइट के लिए। लॉकडाउन की ऐसी सिचुएशन में फ्लाइट्स और ट्रेन्स कब से चलना शुरू होंगी, इसके बारे में मैं आपको वीडियो बताने वाला हूं। पूरे यूट्यूब पे और पूरे गूगल पे शायद आपको ये प्रेडिक्शन नहीं मिलेगा, जो कि मैं आपको देने वाला हूं इस बार कि ट्रेन्स कब से स्टार्ट होने वाली है और फ्लाइट्स कब से स्टार्ट होने वाली है, डोमेस्टिक फ्लाइट्स और इंटरनेशनल फ्लाइट्स यहाँ पर कब से स्टार्ट होने वाली है। तो सबसे पहले हम हम बात करते हैं ट्रेन्स की, कि ट्रेन के लिए आखिर क्या चीज़ें ज़रूरी है। ट्रेन, ट्रेन से हम सीधे देखते हैं शनि ग्रह को। सबसे पहला ग्रह जो हमारे दिमाग में आता है ट्रेन, और ट्रेन से रिलेटेड आता है शनि। शनि के साथ साथ यहां पर गुरु का और बुध का होना स्वाभाविक है, क्योंकि ट्रेन जो करती है वो इनकम जनरेट करती है, ट्रेन जो होती है वो रनिंग होती है, और ट्रेन जो होती है वो लोहे की होती है। तो हमें कुछ इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। चंद्रमा की प्रेडिक्शन हम, हमें लेनी पड़ेगी। तो ये सारी कैलकुलेशन जो मैंने करी है इसके आधार पे मैं आपको ट्रेन कब से चलेगी इसका प्रेडिक्शन बता रहा हूं। ये बहुत ही स्वाभाविक है कि पूरे इंडिया में एक साथ लॉकडाउन खत्म नहीं हो सकता और पूरे इंडिया में एक साथ ट्रेन्स नहीं चल सकती, इसकी संभावनाएं सबसे ज़्यादा है। तो दोस्तों, ये जो मैं आपको कैलकुलेशन बता रहा हूँ, ये एक प्रोबेबिलिटी बता रहा हूँ, एक संभावना बता रहा हूँ कि इसके आसपास आपको कुछ कुछ जगह मूवमेंट्स देखने को मिल जाएगा। एक कैलकुलेशन जो था यहाँ पर, ये 4-5 मई के आसपास का था, जब यहाँ पर शनि और मंगल साथ में थे, मंगल उच्च के थे और मंगल अपनी राशि को परिवर्तन कर रहे हैं यहाँ पर। तो एक ट्रेन तो यहाँ पर हमने चलते हुए देख ली है, जो कि यहाँ पर लेबर्स को अपने घर पहुंचाने के लिए चली थी, जो कि बहुत लंबे टाइम बाद यहाँ पर चली है। सबसे खराब चीज देखने को तब ये मिली दोस्तों, जब यहाँ पर लोग, सरकार लोगों की मदद करने के साथ साथ पॉलिटिक्स कर रही है। एक छोटे से किराए को लेकर इतनी ज़्यादा पॉलिटिक्स की जा रही है। आज सुबह जब मैंने न्यूज़पेपर पढ़ा उठ के, तो इस किराए को लेकर काफ़ी सारी चीज़ें न्यूज़पेपर में छपी थी। तो मैं आप सभी से उम्मीद करता हूं कि आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि ऐसी चीज़ों को हम, हमें थोड़ा सा इग्नोर करना चाहिए। आप जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो वीडियो देख रहे हैं, थोड़ा सा हमें अपना दिल बड़ा रखना चाहिए और हमें गवर्नमेंट के साथ थोड़ा सा कुछ इस तरह से हमें उन्हें भी सुझाव देना चाहिए कि ऐसी चीज़ें ना करें इस समय जब हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए यहाँ पर।
अब बात आती है यहाँ पर कि ट्रेन कब से चलना शुरू होंगी। तो दोस्तों ट्रेन के चलने का जो समय मेरे यहाँ पर कैलकुलेशन में निकला है, ये आप देखिएगा कि मिड ऑफ द मे 18-20 मई के आसपास का जो समय रहेगा, यहाँ पर ट्रेन कुछ हिस्सों में चलना शुरू हो जाएंगी, चाहे वो मेट्रो हो चाहे वो नॉर्मल ट्रेन हो, बट कहीं ना कहीं ट्रेन आपको चलते हुए ज़रूर दिखेगी आने वाले 18 से 20 तारीख के आसपास। 18 से 20 तारीख के आसपास जो ट्रेन चलेंगी ये बहुत ज़्यादा लंबी दूरी वाली नहीं होंगी, छोटी दूरी वाली होंगी और कहीं ना कहीं एक स्टेट की ट्रेन होंगी, इसके ज़्यादा चांसेस हैं। ओवर स्टेट ट्रांसपोर्ट अभी शुरू नहीं होगा, ओवर स्टेट ट्रेन अभी चलना शुरू नहीं होंगी। अब बात करते हैं ओवर स्टेट ट्रांसपोर्ट या ओवर स्टेट ट्रेन कब से चलना स्टार्ट हो जाएंगी आपकी। तो यहाँ पर जो मेरा कैलकुलेशन कहता है ये कहता है कि 15 जुलाई के बाद थोड़ी सिचुएशन ज़्यादा अच्छी है, जब यहाँ पर ट्रेनें चलना स्टार्ट हो जाएगी। या कहीं ना कहीं ये बात देखिए कि आप 20 जून के बाद जब सोलर इक्लिप्स निकल जाता है उसके बाद यहाँ पर ट्रेनों के चलने की संभावनाएं जो हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा है। तो ये वो समय रहेगा जब आपको ट्रेन चलती हुई ज़रूर दिखाई देंगी और यहाँ पर एक सिटी से दूसरी सिटी में ट्रांसपोर्टेशन भी आपको यहाँ पर देखने को ज़रूर मिल पाएगा 15 जुलाई के आसपास और स्पेशली 20 जून के बाद। तो यहाँ पर मान के चलें कि ऑलमोस्ट 45 डेज अभी और हैं ट्रेन ट्रेन को अच्छे से रन होने में, ट्रेनों को अच्छे से चलने में यहाँ पर। क्योंकि अब ये कुछ लोगों के मन में सवाल ज़रूर आएगा कि आखिर मैंने कैसे ये डेट, डेट बोल दी, क्या मैंने कोई मन से मारा है? तो सर ऐसी बात नहीं है, पूरा कैलकुलेशन किया हुआ है, बाकायदा कैलकुलेशन यहाँ पर लिखा हुआ है और एक एक पेज पर बाकायदा कैलकुलेशन करके मैं आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ, अदरवाइज मैं आपको यहाँ पर खाली ऐसे ही नहीं बात कर रहा हूँ। 21 जून 2020 को सोलर इक्लिप्स है, वो भी बहुत बड़ा इक्लिप्स है और 4 से ज़्यादा ग्रह यहाँ पर भी वक्री हो रहे हैं। 4 से ज़्यादा ग्रह वक्री होना बहुत ज़्यादा अच्छा शगुन या बहुत ज़्यादा अच्छी शुभ फलदायक स्थिति को नहीं माना जाता है। एक ही महीने में 3 ग्रह हो रहे हैं, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से। और यहाँ पर 15 जुलाई को गुरु जो है वो वापस धनु राशि में आ जाएंगे, केतु के साथ स्थिति बना देंगे, शनि अकेले हो जाएंगे, मंगल उन्हें छोड़ के जा चुके हैं, तो यहाँ पर चांसेस ज़्यादा हैं कहीं ना कहीं कि शनि वक्री भी हो जाएंगे और शनि अपने राशि में अकेले होंगे और कहीं ना कहीं बुध की स्थिति अच्छी हो जाएगी, तो यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ें जो है वो रन होना स्टार्ट हो जाएगी, इनकम जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी गवर्नमेंट के लिए स्पेशली। तो दोस्तों ये एक तरीका है और ये एक रास्ता बनता है थोड़ा सा। इसके बाद अगर थोड़ा सा और आगे चले तो सितंबर के बाद तो ट्रेनें चलना ही चलना है, इसकी पूरी पूरी संभावनाएं यहाँ पर है। बात करते हैं फ्लाइट्स की। फ्लाइट्स कब से आपको रन होते हुए दिखेगी, फ्लाइट्स कब से आपको यहाँ पर अच्छे रिजल्ट्स में दिखेगी।
तो दोस्तों फ्लाइट का जो कैलकुलेशन मेरा है, मैं सबसे पहले बात करूंगा इंटरनेशनल फ्लाइट्स की। इंटरनेशनल फ्लाइट्स यहाँ पर जो मैं मैं देख पा रहा हूँ, तो इंटरनेशनल फ्लाइट्स यहाँ पर मैं सितंबर के एंड में और अक्टूबर के महीने में ज़्यादा अच्छी देख पा रहा हूँ। तो सितंबर के एंड में और अक्टूबर में इंटरनेशनल फ्लाइट्स आपको उड़ते हुए ज़रूर देखने को मिलेगी, इसके चांसेस थोड़े से ज़्यादा बनते हैं। और दोस्तों यहाँ पर बात करें अगर डोमेस्टिक फ्लाइट की, यहाँ पर कि डोमेस्टिक फ्लाइट कब से चलने वाली है, तो डोमेस्टिक फ्लाइट में दोस्तों यहाँ पर जो मैं देख पा रहा हूँ कि आप देखिएगा जुलाई का ही महीना जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डोमेस्टिक फ्लाइट के लिए। जुलाई से पहले बहुत ज़्यादा संभावनाएं नहीं है कि यहाँ पर फ्लाइट आपको चलते हुए दिख जाए और फ्लाइट्स यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं एक जगह से दूसरी जगह तक जाती हुई दिख जाए। तो कहीं ना कहीं अभी थोड़ा सा टाइम और लगेगा। मई का महीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ से लेके आने वाले 12 दिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, तो तभी काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर क्लियर हो पाएंगी। तो रेलवे ट्रेन जो चलने का है ये मैंने आपको बता दिया, इंटरनेशनल फ्लाइट का मैंने आपको बता दिया। सितंबर से पहले आप दिमाग से निकाल दें कि आपको फ्लाइट में ट्रैवल करना चाहिए, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है सितंबर से पहले इंटरनेशनल फ्लाइट में ट्रैवल करना। और डोमेस्टिक जो है वो यहाँ पर स्टेट बाय स्टेट ओपन होगा, धीरे धीरे से ओपन होगा। लाइक जैसे जयपुर से दिल्ली का चल गया अभी और मुंबई का बंद है, इस तरफ का बिल्कुल बंद है, सिर्फ जयपुर दिल्ली ही चल रहा है या जयपुर पंजाब चल रहा है या चंडीगढ़ दिल्ली चल रहा है। सिर्फ ये वाला जोन जो है आपका, ये वाला बेल्ट जो है आपका, ये वाला आपको ओपन रहेगा और इधर साउथ और वेस्ट का जो जोन रहेगा ये आपका बंद रहे, इसके चांसेस भी बन सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा आ, हमें ध्यान रखना है कि जब हम ट्रैवल करें तो हमें देखना है कि हम कहाँ जा रहे हैं और वहाँ पर बीमारी तो नहीं है, क्या हम पे कोई खतरा तो नहीं है। सैनिटाइजेशन आप करेंगे, बाकी सारी डिस्टेंसिंग भी आप रखेंगे, बट कोरोना को समझिए कि कोरोना किस तरह से प्रभाव डाल रहा है और उसके बाद उसको आप उस पर प्रोसीड करें तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपका जो एक बहुत बड़ा सवाल था कि ट्रेन कब से चलेगी, फ्लाइट्स कब से चलेंगी, तो ये मैंने आपको बता दिया है। ट्रांसपोर्ट जो है वो मई एंड तक खुल जाएगा कहीं ना कहीं, लोकल ट्रांसपोर्ट जो है वो आपका मई एंड तक खुल जाएगा और एक सिटी से दूसरी सिटी तक जाने का जो ट्रांसपोर्ट है ये भी आप देखिएगा जून के फर्स्ट वीक में आपको खुलता हुआ कहीं ना कहीं नजर आएगा। अगर वहाँ पर भी कोरोना नहीं है, आप आपके यहाँ पर भी कोरोना नहीं है और आप दोनों की जोन सेम है, like green to green zone है, तो आप डेफिनेटली एक सिटी से दूसरी सिटी में ट्रांसफर यहाँ पर कर पाएंगे। इसके चांसेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा बनते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में जो जानकारी दी है ये आपको पसंद आएगी और इस जानकारी से आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को अच्छे से देख पाएँ और अच्छे से समझ पाएँ। इसके अलावा दोस्तों अगर आप और भी कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं, Whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।